इस वीडियो में हम जानेंगे कि निक्षय पोर्टल पर Patient Lab Register कैसे देख सकते हैं। Patient Lab Register एक्सेस करने के लिए सबसे पहले नाम और पासवर्ड का उपयोग करके निक्षय रिपोर्ट पोर्टल में लॉगिन करें। लेफ्ट पैन पर मौजूद रोगीवार सूची पर क्लिक करें। यहाँ आपको Patient Lab Register का विकल्प दिखाई देगा। इस पर क्लिक करें। एक पेज दिखाई देगा जिसमें कुछ ड्रॉप डाउन दिए गए होंगे। जब आप यहाँ वैल्यूज का चयन करते हैं तो आपको Patient Lab Register मिलेगा। ये रजिस्टर उन सभी नोटिफाइड रोगियों की सूची देता है जिनके लिए किसी भी प्रयोगशाला परीक्षण का अनुरोध किया गया था और चयनित अवधि के दौरान परीक्षण के परिणाम उपलब्ध हैं। राज्य के लिए ड्रॉप डाउन पर क्लिक करें और अपनी पसंद का राज्य चुनें। इस मामले में हम हरियाणा का चयन करेंगे। अगले चरण में आपको जिले का चयन करना है। टीबी यूनिट के लिए ड्रॉप डाउन में आप या तो किसी एक यूनिट का चयन कर सकते हैं या ऑल टीबी यूनिट के विकल्प का चयन कर सकते हैं। आवृत्ति मासिक या त्रैमासिक हो सकती है। अभी के लिए मासिक चुनें। अगला ड्रॉप डाउन आपको वर्ष चुनने की अनुमति देता है। ड्रॉप डाउन में पिछले पाँच वर्षों की सूची है। महीने के ड्रॉप डाउन में अपनी आवश्यकता के अनुसार महीने का चयन करें। फैसिलिटी के तहत रेडियो बटन के साथ दो विकल्प हैं, डायग्नोस्ड और करंट। फिर आपको ड्रॉप डाउन से दिनांक प्रकार का चयन करना होगा। यहाँ एनरोलमेंट डेट, नोटिफिकेशन डेट और डिलीटेड डेट का विकल्प है। अगले चरण में आपको एचएफ सेक्टर के प्रकार का चयन करना है, चाहे वो पब्लिक हो या private. Type of case drop down में दो विकल्प हैं, डीएसटीबी और डीआरटीबी।
साइट ऑफ डिजीज चयन करने के लिए ड्रॉप डाउन में चार विकल्प हैं: ऑल, अदर्स, एक्स्ट्रा पल्मोनरी और पल्मोनरी। आयु के लिए ड्रॉप डाउन में दो विकल्प हैं, 15 साल से कम और 15 साल या उससे अधिक। अंतिम ड्रॉप डाउन आपको रोगी के लिंग यानी जेंडर का चयन करने की अनुमति देता है, पुरुष, महिला और ट्रांसजेंडर। सभी डेटा दर्ज कर लेने के बाद जनरेट एक्सेल बटन पर क्लिक करें। एक्सेल फाइल जनरेट हो जाएगी और आपको अपनी स्क्रीन पर एक डाउनलोड बटन दिखाई देगा। इसी के साथ रोगी लैब रजिस्टर देखने की प्रक्रिया पूरी होती है।